कि नमस्कार मिथ्त्रों आजे आपड़े धोरण दस्ट नी अंदर विसे हिंदी नी आंदर जे तमने गाला आस्यामेंट नी अंदर आपैला शे एनी अंदर आपड़े असिगन सब्स्राइब पांच शे एना विशे आपड़े एमा विभाग बीनी सोल्यूशन जोगानू शे तो सवथी पेला तमने एनी अंदर एवो गितू शे के निमन लिखी प्रश्णों के सही विकल्प चुन कर उत्तर लिखी अवे तमने नीचे प्रश्णों आपड़ा शे तो एमा तमने पंदर मो प्रश्णों एवो गितू शे के जन जन के हदय में कौनसी नदिया बस्ती है तो एनो जवाबाव से गंगा तथा यमूना पछी सोड मो प्रश्णों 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 है यमा तमने एवो की दूशे के सबकी नजर बचा कर खरहा कहां रहता था हवे एनी अंदर जवाबाव से तमारू जाडी में पसी निचे तमने सत्तर मो प्रश्ण पुई छो है और एनी अंदर तमने एव की दूशे के साथु का सरीर कैसा है तो एनी अंदर जवाबाव से दिविय और चमकता के सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए तमने एक खाली जगिया प्रसीद है तो एमा आउसे जवाब नी अंदर अमल नात पछे तमने नीचे ओगनिसमी खाली जगिया प्रसी अने एमा एव की दूशे के लोटा मन की खाली जगिया बुजाता है तो एमा आउसे तपन पछी विसमी खाली जगियाँशे, एमा एवो किदू से तमने, के मुर्ख लगने पर, भूक लगने पर खाली जगिया जोर से शिकार जपडता है तो एनी अंदर जवाबाव से बाज हवे तमने आनी अंदर एवू पण किदू से नीचे के निमनलिखी विकल्प में से सही विकल्प जुन कर वाक्य पूर्ण कीजी और तमने नीचे एमा विकल्प आपेलाई से त्रण एमा तेन तमने वाक्य नियंदर खुड़तु होई और जवाबावतो होई लखवानू से तो एमा तमने एकविस्मू से और एनी अंदर तमने एवू कीदू से के प्रफूजी तूम चंदन पशी खाली जगिले वाक्य पूर्ण करवानू से जवाब माँ से हम बाती पशी 22 मुशे ये तमारे जाते करवान। उले से शाव से लूशे तो तमें जाते करी सक्सो पशी 23 मुशे ये अंदर तम नी ये उखितू के मीरा को अपने सद्ध गुरु पर आपार ब्रह्य है और पशी तमारे वाकिय से पूरु करवान। वेले के मीरा को अपने सद्गुरु पर आपाद स्रद्धा है और पसी वाक्य पूरुकारुन लेमा जवाब आऊँछे वे उन्हे ही भगवत भगवत भक्ती प्राप्त करने का आधार मानती है पच्छी तमने येमा येवव पन कीदूशे के निमन लिखी प्रस्णो के उत्तर एक एक वाक्यों में लिखिए अवे तमने एमा 24 मों प्रश्णा पेलो शे औने एनी अंदर तमने एव की दूशे के सीक रुष्णा ने कौन से ग्रंथ की रचना की है तो एमा जवाबाव से तमारो के सीक रुष्णा ने फग्वत गीता ग्रंथ की रचना की है पची 25 प्रस्णों से एमा एमा एव की दूशे प्रस्णों ने अंदर के लोमडी क्या देख रही थी तो एनों जवाब से याव से के लोमडी खेत में कुत्य को खरह का पिछा करते हुए तो था खरहे का बिहर बन में छीप जाना और कुत्य का इधर उदर शुंग कर वापस जाना देख रही थी पची एमा तमने एव पन के वा मैं वुशे कि निमन लिखी प्रस्णों का उतर दो तीन वाक्य में लिखी कवी ने कस्मीर को नाओ की नगरी क्यों कहा है तो एमा जवाब आउ से कस्मीर की प्राक्रुतिक छटा मन को मोह लेने वाली है यहाँ अनेक जिने और सरोवर है जिन में सेभरनी सुन्दर नावों में नोक विहार का आनन लेते है नाचे कस्मिर की पेज़ार है इसलिए कवी ने कस्मिर को नाव की नगरी कहा है पशे तमने नीचे एमाई एवोपन की दूशे के नीमन लिखी प्रस्ण का उत्तर चार पांच वाकिये में लिखिए अवे तमारे जे सिता विश्मो प्रस्ण आपेलो शे एनो तमारे जवाब से चार थिन पांच वाकिये नियंदो लखवानों शे तो प्रस्टन अतमने के एक आओ आपेलो है कि लाला सदानन्द के चरित्र पर अपने विचार फर्स्ट कीजिए तो एनियंदर जवाबाव से कि लाला सदानन्द एक सजन भले मानस थे और सविदनसिल और दूसरों की मदद करने वाले व्यक्ति है उन्होंने कहीं वर्स पहले अपने पुरोहित पंडित सादीराम को करज दिया था लेकिन इतने दिनों बाद भी उन्होंने सादीराम से पेशा का कभी तकादा नहीं किया बलकिन उसकी विवेस्ता को देखते हुए वे चाहते थे कि वे रुपिय न दी लोटाए तो अच्छा है दूसरों की मदद करने में भी वे पिछे नहीं रहते थे और पंडित सादीराम की सहायता करने के उबदेश्म से ही उन्होंने उनसे पत्रिकाओं से अच्छे चित्र छटकर जमा करने के लिए कहा था उन्होंने चित्रों से स्वयम और अलमबन बनाया विगनापत दिया और किसी सेट के नाम से पत्र भेज कर अलबम स्वयम अपने पास रखकर साधी राम को रूपिय दिलाए यह सब उन्होंने इसलिए किया ताकि साधी राम के आत्म सन्मान पर आप आज नो आये और उन्हें यह लगे कि रूपिय उन्हें अपनी चीज के मुल्य के रूप में मिले हैं दान में नहीं यह से लाला सदर्नन के चरित्र पर तमें अपने विचार में परस्ट करी सक्षो अवे तमने नीचे यह मां यह उपन की दूशे कि नीमन लिखी कथनों का आश्चर यह फर्स्ट कीजी अवे एनी अंदे तमने इठा इसमों प्रस्ट ना पेलो शे अने यह मां यह की दूशे के दाना नहीं था इसलिए वजीर रखा नहीं था तो आनो तमारे आश्चर यह फर्स्ट करवानों शे तो यह तमें जाते शे यह करी सक्षो तो मित्रो आ वीलियो मारो जो तमने पसं इसके थैंक यू